Hello guys, this is Aarti Chaudhary. सभी को बिल्कुल very good evening, Radhe Radhe, Ram Ram. तो कैसे हो आप सब? बढ़िया, फर्स्ट क्लास। एक बार जरा कमेंट कर दीजिए, ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है? और कमेंट सेक्शन में एक साथ लिखेंगे क्या बेटा? राधे राधे। ठीक है, सब लोग एक साथ लिखेंगे। आ जाओ भाई, आप सबकी संडे स्पेशल BARC स्पेशल क्लास में आप सबका स्वागत है। हाँ जी, एक बार जरा सारे कमेंट कर दीजिए, ऑडियो वीडियो सब कुछ ऑल ओके है। और देखो बेटा, आज की क्लास की शुरुआत हम एक बहुत ही प्यारे से मोटिवेशनल थॉट के साथ में करेंगे कि सपना एक देखोगे मुश्किलें हजार आएंगी, सपना एक देखोगे मुश्किलें हजार आएंगी। अरे भाई सुनो जरा, लेकिन वो मंजर भी बड़ा खूबसूरत होगा जिस दिन आपकी कामयाबी शोर मचाएगी। ठीक है, तो देखो अपनी तैयारी इतनी खामोशी से करो कि आपकी कामयाबी शोर मचा दे, और ये आपकी कामयाबी जब शोर मचाएगी ना, तो तब आपकी खामोशी भी बोल उठेगी। ठीक है, बिल्कुल जी, सब कुछ ऑल ओके है। तो चलो बेटा हम लोग अपनी क्लास की शुरुआत करते हैं। लेकिन आप सबके लिए अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सबसे पहले आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और Adda247 की एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से जाकर आप लोग डाउनलोड कर लीजिए। आप सबके लिए गुड न्यूज है, और वो गुड न्यूज क्या है कि भाई देखो, BARC का हमारा बैच आपका चौदह तारीख से लाइव शुरू होने जा रहा है। चौदह जुलाई से आपका बैच एप्लीकेशन पर लाइव शुरू होने जाएगा, और इसमें आपकी साइंस मैंने मोटे मोटे तौर पर आपको बताई थी 105 नंबर की तो देखो लिखी हुई है ही, लेकिन हम लोग एक्सपेक्ट करेंगे दोनों एग्जाम में 115 नंबर की साइंस आने वाली है। दैट्स मीन कि इसका दैट्स मीन कि इसमें क्या है बेटा, लीड लीड कौन करेगा? लीड बेटा इसमें आपका साइंस ही करेगा, और साइंस आपको कौन पढ़ाएगा बेटा? मैं पढ़ाऊंगी। दैट्स मीन आप कह सकते हो कि इनडायरेक्टली कि लीड इसको करने वाले, इस बैच को लीड करने के लिए रिस्पॉन्सिबिलिटी किस पर डाली गई है बेटा? मुझ पर ही डाली गई है। ये बैच आपको बारह सौ अस्सी रुपए का मिलेगा, लेकिन कब? जब आप लोग कोड लगाओगे वाई चार सौ छियालीस। मार्केट में घूम लो, कहीं पर भी आपकी मार्केट में इसकी किताबें अवेलेबल नहीं है। वाई चार सौ छियालीस एस कोड लगाकर आठ सौ रुपए में ये किताबें तुम्हारे घर पर डिलीवर कर दी जाएंगी। लेकिन कोड जरूर याद रखना, आगे पीछे का मत लगाना, ठीक है। कोड आप लोग लिख लिया करें, या फिर जब क्लास खत्म होती है उसके बाद में एक दो मिनट की स्टार्टिंग की वीडियो देख लिया करें, ठीक है बच्चा। ओके, वेलकम सोना। ये सोना कौन है भाई आपकी? सुप्रीम कोर्ट में आज जो बच्चे ग्रेजुएट थे, लास्ट डेट है आज आपकी। अगर आपने फॉर्म नहीं भरा है तो प्लीज आप लोग फॉर्म भर दीजिए। सुप्रीम कोर्ट की और BARC की कोई प्लेटफॉर्म तैयारी नहीं करा करा रहा है, बिकॉज आपकी वैकेंसीज कम है, और भाई कोई अपना समय क्यों ही देगा। लेकिन हम चाहते हैं कि जो आपकी सुप्रीम कोर्ट में दो सौ इकहत्तर वैकेंसी है और जो BARC में आपकी नवासी वैकेंसी है, वो पूरा हमारे प्लेटफॉर्म से ही बच्चा सेलेक्ट हो। इसीलिए हमने इस चीज को इनिशिएट किया है और आप सबने बहुत अच्छे से हमारा साथ दिया है। तो यहां पर आप लोग कोड लगाओगे वाई चार सौ छियालीस और कितना बेटा, दो हजार रुपए में ये बैच आपका हो जाएगा। क्लियर?
इसकी भी किताबें मार्केट में अवेलेबल नहीं है और कहीं पर भी आपको इसकी किताबें नहीं मिलेंगी। सो प्लीज वाई चार सौ छियालीस एस कोड लगाकर ये बारह सौ रुपए में किताबें आपके घर पर डिलीवर कर दी जाएंगी। और एक और बात सुनिए बेटा, आप लोग जब भी कभी कोई नई वैकेंसी आए, अभी जैसे दिल्ली पुलिस ड्राइवर की टीपीओ की वैकेंसी आपकी आ चुकी है, है ना, फॉर्म फिलिंग उनकी भी आपकी शुरू हो चुकी है। सो अगर जब भी कभी आपको ये लगे ना ये नई वैकेंसी है, इसमें पेपर में क्या आएगा, बेस्ट तरीका होता है उसकी टेस्ट सीरीज परचेज करो। BARC की, सुप्रीम कोर्ट की, दोनों की टेस्ट सीरीज एप्लीकेशन पर है, वेबसाइट पर भी है। क्लास के लास्ट में मैं आपको बताऊंगी परचेज कैसे करना है, सो प्लीज लास्ट तक आपको बने रहना है। क्लियर बच्चा? ओके। दूसरा, हमारे जितने भी रेलवे वाले बच्चे हैं, मैं आपसे बिल्कुल नहीं बोलूंगी कि कोई भी महापैक लो। आपका साढ़े चार सौ रुपए का एक बैच है, ठीक है। आप लोग वाई चार सौ छियालीस कोड लगाएंगे और राजधानी टू पॉइंट जीरो के नाम से आपका साढ़े चार सौ रुपए में इस बैच को रिवाइज कर लीजिए फटाफट से। ये टेस्ट सीरीज है आपकी, मैंने आपसे बिल्कुल भी कोई प्राइम टेस्ट सीरीज के लिए, लिए नहीं बोला है, क्योंकि यही वो है आपकी जो बेटा इस समय पर आपकी तैयारी को बूस्टअप करेगी। और वाई चार सौ छियालीस एस कोड लगाकर आप लोग इस टेस्ट सीरीज को परचेज कर सकते हैं, ठीक है। चलो भाई, अब हम बढ़ते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ और देखते हैं कि हमारा पहला क्वेश्चन क्या है। भारतीय जनसंख्या में सबसे अधिक सामान्य कैंसर किसका होता है? मेरी कोशिश रहेगी कि मैं आपको पूरे दो सौ क्वेश्चन करा दूं, लेकिन डिपेंड करता है कि आप लोग अपनी स्पीड को कितना फास्ट बनाते हो। जितनी जल्दी आप लोग आंसर दोगे, आप सब लोगों से एक बार रिक्वेस्ट है कि सब लोग अपने व्हाट्सएप स्टेटस पर और जहां भी आप शेयर कर सकते हैं एक बार शेयर करें, लाइक करें सेशन को और आंसर सारे बच्चे करें। फटाफट बताइए, भारतीय जनसंख्या में सबसे अधिक सामान्य कैंसर कौन सा होता है? खून का, मुंह का, आंत का या फिर फेफड़े का? मैम मेरा एमटीएस का एग्जाम लास्ट में है, तब तक सारे इजी क्वेश्चन हो जाएंगे। अच्छा अच्छा ठीक है, अच्छी बात है, आपको काफी सारे क्वेश्चंस का वो भी पता लग जाएगा कि क्वेश्चन कैसे आ रहे हैं पेपर में। फटाफट आंसर कीजिए। बिल्कुल जी, सबसे ज्यादा आप में से आंसर आया है किसका? खून का। गलत। भारत में सबसे ज्यादा कैंसर पाया जाता है मुंह का, और क्यों पाया जाता है उसका रीजन भी आप लोग सुन लीजिए, क्योंकि हमारे यहाँ पर तंबाकू, चैनी खैनी, जो आप लोग ये जितने भी तंबाकू वाले है ना, जितने भी आपके रजनीगंधा हो गया, कोई भी हो गया, जितने भी आपके तंबाकू वाले ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिसको पान मसाले के नाम पर बेचा जाता है, आपने देखा होगा कुछ समय पहले भी आपका इस तरह का किसी एडवर्टाइजमेंट को लेके काफी बवाल हुआ था, अक्षय कुमार ने शायद एडवर्टाइज कर दिया था। ओके, तो ये जितना भी आपका कैंसर फैलता है, ये बेसिकली आपका जो गुटखा जो आप लोग खाते हो या फिर बहुत सारे कैंसर मुंह के सिगरेट की वजह से भी देखे जाते हैं, ठीक है। अगर आपको अल्कोहल नुकसान करेगा तो बेटा वो तो हमारे लीवर को नुकसान करता है, लेकिन सिगरेट और गुटखा जो होता है ये हमारे माउथ कैंसर का भी कारण हो सकता है। और कितनी कितनी गंदी इमेज है आप लोग देख सकते हो, जो अगर किसी को कैंसर हो जाता है। अच्छा, इतनी ही गंदी इमेज ना गुटके के, सिगरेट के पैकेट पर बनी होती है, है ना, लेकिन फिर भी आप लोग बाज नहीं आते। बिल्कुल आप लोगों को माननी तो है ही नहीं किसी की बात, है ना, क्योंकि टशन दिखाना है। सिगरेट नहीं पियेंगे, ओ my God, हम लोग मतलब एक समय हुआ करता था, मुझे लगता है आगे आने वाले समय में लोग हमसे ये बोलना शुरू कर देंगे जो सिगरेट नहीं पीते, अच्छा तुम सिगरेट नहीं पीते तुम एंजॉय कैसे करते हो, है ना। एक ना स्टैंडर्ड में ले लिया है हमने इन सब चीजों को कि शराब पीना, सिगरेट पीना, इट इज अबाउट स्टैंडर्ड, कि भाई मतलब तुम बेकार हो अगर तुम सिगरेट और शराब नहीं पीते हो। सो प्लीज अगर आप लोग सच में ये चाहते हो कि आप लंबे समय तक फिट रहे, हेल्दी रहे, और एक और चीज सुंदर रहें, ये भी मैं आपको बता देती हूँ, क्योंकि ये गुटखा, सिगरेट, शराब ये कहीं ना कहीं ना सिर्फ हमारी हेल्थ बल्कि हमारी ब्यूटी को भी अफेक्ट करती है, ठीक है। तो अगर आप लोगों को लंबे समय तक सुंदर और जवान भी दिखना है ना, तो भी आप इन सब चीज से, इन सब चीजों से दूर रहें, ठीक है बच्चा, ओके। तो मुंह का कैंसर सबसे ज्यादा भारत में आपका पाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, मूत्रालयों के नजदीक एक खास तरह की बदबू आती है, यह बदबू किस गैस के मौजूदगी के कारण आती है, बताइए। जो यूरिनल्स होते हैं, जो वॉशरूम होते हैं, उनके आसपास एक स्मेल आती है, और ये स्मेल किस वजह से आती है, क्विकली आंसर कीजिए। ये स्मेल किसकी वजह से आती है बेटा? आपकी अमोनिया की। ये स्मेल किसकी होती है? आपकी अमोनिया की। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है हमारा, लोटस, जावा, ओरेकल इनमें से किससे संबंधित है? लोटस, जावा, ओरेकल इनमें से किससे संबंधित है? क्विकली आंसर कीजिए, फटाफट जल्दी जल्दी आंसर कीजिए भाई। ओरेकल, जावा, लोटस इनमें से किससे संबंधित है? सारे बच्चे आंसर करेंगे भाई, जितना बच्चा लाइव है उतना ही आंसर करें क्विकली। बिल्कुल जी, किससे संबंधित है बेटा? ये आपके कंप्यूटर विज्ञान से, क्योंकि ये सारी की सारी क्या है आपकी कंप्यूटर की लैंग्वेज है, ये सारी की सारी आपकी कंप्यूटर की लैंग्वेज है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा, सोडियम बाइकार्बोनेट या बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सोडियम बाइकार्बोनेट या बेकिंग सोडा का रासायनिक सूत्र क्या होता है? सोडियम बाइकार्बोनेट, बहुत ही इजी क्वेश्चन है आपके ये, सारे बच्चे इजीली आंसर कर सकते हैं, बिल्कुल फटाफट बताइए फटाफट। सोडियम बाइकार्बोनेट या बेकिंग सोडा का आपका रासायनिक फॉर्मूला क्या होता है? NaHCO3। और आपका धावक सोडा या फिर आपका जो आपका वॉशिंग सोडा होता है उसका फॉर्मूला क्या होता है? Sodium carbonate, sodium carbonate dot ten H two O. अगला क्वेश्चन देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हमारे शरीर में उपापचयी को नियंत्रित यानी कि मेटाबॉलिज्म को कौन सा, कौन सी ग्लैंड हार्मोन सीक्रेट करती है जो हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है, जो हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है। साइंस का न्यू बैच नहीं है बेटा, आपको सारे सब्जेक्ट कराए जाएंगे। बार्क में आपकी रीजनिंग, आपकी साइंस, आपका मैथ्स, ठीक है, आपकी जनरल साइंस, जो भी आपके सब्जेक्ट है सबकी तैयारी आपको मात्र बारह सौ रुपए में ही कराई जाएगी। सेपरेट साइंस का नहीं है वो, चार से पांच सब्जेक्ट जो भी आपके होते हैं सारे के सारे इंक्लूड है। फटाफट बताइए। तो देखो बेटा क्या होता है, हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म को कौन कंट्रोल करता है बेटा? आपकी आउट ग्रंथि, यानी कि आपकी कौन सी बेटा? आपकी थायराइड ग्लैंड। थायराइड ग्लैंड एक हार्मोन निकालती है, थायरोक्सिन हार्मोन। थायरोक्सिन हार्मोन जो कहीं ना कहीं हमारे शरीर में ग्रोथ के लिए, ग्रोथ को कंट्रोल करता है, हमारे शरीर के मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करता है। और यही आपसे क्वेश्चन पूछा गया था कि हमारे शरीर में मेटाबॉलिज्म को कंट्रोल करने वाला हार्मोन इनमें से कौन सी ग्रंथि निकालती है? तो बेटा थायराइड ग्रंथि निकालती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है, कार के बैटरी में इनमें से कौन सा एसिड इस्तेमाल किया जाता है? कार की बैटरी में इनमें से कौन सा एसिड इस्तेमाल किया जाता है? क्विकली आंसर कीजिए। और रिक्वेस्ट है जितना बच्चा लाइव है सारा आंसर करेगा। बताइए भाई, कार की बैटरी में इनमें से आपका कौन सा एसिड इस्तेमाल किया जाता है? Sulphuric acid. कौन सा बेटा? सल्फ्यूरिक एसिड इस्तेमाल किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है, बस ड्राइवर के पीछे वाला, पीछे वाला यानी साइड मिरर जो होते हैं आपके पश्च शीशा और साइड मिरर के रूप में इनमें से किसका इस्तेमाल होता है? बताइए। जो आपके बस ड्राइवर होता है उसके जो साइड में जो मिरर लगे होते हैं उसमें हम कौन से मिरर का इस्तेमाल करते हैं? उसमें हम कौन से मिरर का इस्तेमाल करते हैं? क्विकली आंसर कीजिए। कौन से मिरर का इस्तेमाल करते हैं बेटा आपका? कौन से मिरर का इस्तेमाल करते हैं? कॉन्वेक्स। कौन सा बेटा? कॉन्वेक्स मिरर का हम लोग आपका इस्तेमाल करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, इनमें से कौन एलर्जी वर्ग का रोग है? इनमें से कौन सा एलर्जी वर्ग का रोग है? क्विकली आंसर कीजिए और शेयर करो एक बार जरा जोरदार तरीके से क्लास को। थोड़ा जल्दी जल्दी किया करो यार तुम लोग शेयर, बहुत ढीले लोग हो यार तुम लोग। बताइए जी, कौन सा एलर्जी इनमें से एलर्जी रोग कौन सा है बेटा आपका? एलर्जी रोग इनमें से आपका चेचक है, स्मॉल पॉक्स है, ठीक है। इसमें से कौन सा है बेटा? चेचक, स्मॉल पॉक्स है। सारे क्वेश्चन आते जाएंगे यार जो भी प्रोबेबली है आपके एग्जाम में आने के। सर सीवी रमन को 1930 में नोबेल पुरस्कार से किसकी खोज के लिए सम्मानित किया गया था? सर सीवी रमन को किसकी खोज के लिए 1930 में नोबेल प्राइज दिया गया था? क्विकली आंसर कीजिए। गुनी जी कह रही है मैम मैं आ गई। अंकिता दुबे, रौनक, दीपक, अंकित, भोलू, रोशन, विधि, राजीव, ठीक है, बुलबुल, रितु, रिया, रीना, अमन, अमृता, कृष्णा, विष्णु। चलो फटाफट आइए क्विकली भाई। किसके लिए दिया गया था बेटा आपका? बिल्कुल ऑब्वियसली आपके रमन प्रभाव के लिए ही दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। देखो आज क्या है, थोड़ा सा मैं स्पीड में क्वेश्चन कराऊंगी क्योंकि मेरा टारगेट है कि मैं आपको 200 क्वेश्चन कंप्लीट करा दूं। बासी मक्खन से दुर्गंध किसके कारण आती है? बासी मक्खन से दुर्गंध किसके कारण आती है? फटाफट आंसर कीजिए।
लाइव क्लास है भैया, ये लाइव क्लास है, कितनी बार लिखोगे इस चीज को। बासी मक्खन से दुर्गंध किसके कारण आती है बेटा? आपका ब्यूटेरिक एसिड के कारण, ठीक है। लैक्टिक एसिड कहाँ पाया जाता है आपका? दूध के अंदर लैक्टिक एसिड पाया जाता है, ठीक है। बेंजोइक एसिड आपका अलग हो गया, यहाँ पर सिट्रिक एसिड किसमें पाया जाता है? जितने भी हमारे खट्टे फल होते हैं, जितने भी हमारे खट्टे फल होते हैं उन सबके अंदर आपका सिट्रिक एसिड पाया जाता है। इमली में क्वेश्चन पूछा जाता है, इमली में कौन सा एसिड पाया जाता है? इमली के अंदर आपका टार्टारिक एसिड पाया जाता है। कौन सा बेटा? टार्टारिक एसिड पाया जाता है। क्लियर बच्चा? ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है। लाल रक्त कणिकाओं के निर्माण कार्यों में कौन सहायक होता है? बताइए जी। जो हमारे शरीर में आरबीसी बनती है, इनमें से कौन सा कंपोनेंट है जो आरबीसी को बनने में मदद करता है, या आरबीसी के अंदर इनमें से कौन सा कंपोनेंट पाया जाता है? बताइए, आरबीसी के अंदर इनमें से कौन सा कंपोनेंट पाया जाता है? आरबीसी में हमारा क्या पाया जाता है? आपका लोहा पाया जाता है, आयरन पाया जाता है, और आयरन भी किस फॉर्म में पाया जाता है? फेरस की फॉर्म में पाया जाता है। और हमारा क्या पाया जाता है बेटा? हीमोग्लोबिन पाया जाता है। हम लोग क्या बोलते हैं, हीमोग्लोबिन की वजह से हमारी हमारी जो आरबीसी है या हमारा खून का रंग लाल होता है, लेकिन एक्चुअली में हीमोग्लोबिन का कलर तो लाल होता ही नहीं है, ये तो आपका बैंगनी यानी पर्पल कलर का होता है। लेकिन इसमें जो आपका आयरन पाया जाता है और आयरन जो फेरस की फॉर्म में पाया जाता है, जैसे जैसे ये ऑक्सीजन के साथ में रिएक्शन करेगा इसका रंग किसमें, लाल में बदलना शुरू हो जाता है। तो ये एक्चुअली साइंटिफिक रीजन होता है कि किस वजह से हमारे खून का रंग लाल होता है। कैंसर के उपचार के उपयोग में किस समस्थानिक का प्रयोग करते हैं? कैंसर के उपचार उपचार के उपयोग में यानी कैंसर के इलाज में इनमें से हम किस समस्थानिक का उपयोग कर सकते हैं? कोबाल्ट 60 का, यूरेनियम 235 का, कार्बन 14 का या यूरेनियम 238 का? बताइए, कैंसर के ट्रीटमेंट में इनमें से हम किसका इस्तेमाल करते हैं? फटाफट बताइए। Thank you भाई। ये आप डिसाइड नहीं करोगे ना बेटा कि मैं घमंडी हूं या मैं क्या हूं, मेरे अंदर एटीट्यूड है नहीं है, या आप, आप कौन होते हो डिसाइड करने वाले, आप ये बताओ, ठीक है ना। आपने ठेका उठाया है या आपने मतलब मुझे क्या मतलब सुधारने का क्या कुछ वो लिया है क्या? फालतू के ज्ञान देने मत आया करो भाई। देखो क्लास में सिंपल सी बात है, पढ़ने आना है आओ, नहीं आना है मत आओ, ये ज्ञानबाजी हमें नहीं चाहिए। ओके बताओ भाई फटाफट, कैंसर के उपचार में, कैंसर के उपचार में ऐसा है ना बेटा, इतने बोल्ड अगर नहीं रहेंगे ना और इतना अगर एटीट्यूड नहीं होगा तो आप ही जैसे लोग होते हैं फिर जो ऐसी निगाहों से देखते हैं कि फिर शायद हर लड़की को निगाह ना अपनी नीचे झुकानी पड़ जाती है। तो अगर हमें इस दुनिया से, इस समाज से लड़ना है, यहाँ पे अगर सर उठा के जीना है, तो हमें अपनी आंखों में वो गुस्सा, वो नफरत दिखानी होगी दुनिया को कि सामने वाला अपनी नजरें खुद ही झुका ले। आई बात समझ में? तो ज्यादा ज्ञान देने की मुझे तो जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि मुझे आपके ज्ञान की जरूरत वैसे भी नहीं है।
ठीक है, जो पढ़ने वाले स्टूडेंट हैं वो बैठो, और जो ज्ञान देने वाले भैया कहीं और चले जाओ, कहीं पर तुम लोग अपना तंबू वंबू लगा के बैठो, दो चार लोगों को इकट्ठा करो और वहां बाबा बन के प्रवचन देना शुरू करो, क्योंकि हमें तुम्हारे ज्ञान की जरूरत है नहीं। ओके, बताओ बेटा, देखो यहाँ पर आपका क्या कोबाल्ट 60 का इस्तेमाल करते हैं हम किसके लिए बेटा? आपके कैंसर के उपचार के लिए। अगला क्वेश्चन क्या है, राइबोसोम्स की खोज किसने की? राइबोसोम्स की खोज किसने की? फटाफट आंसर कीजिए। राइबोसोम्स की खोज किसने की? रॉबर्ट ब्राउन ने, लैमिंग ने, पर्नर ने या पैलेड ने? बताइए फटाफट। राइबोसोम्स की खोज किसने की बेटा आपके? देखो राइबोसोम्स को पहले सबसे पहले खोजा था पैलेड ने, और बेटा इन्होंने इनको क्या बोला था? पैलेड कण। इन्होंने इनको क्या बोला था बेटा? पैलेड कण बोला था। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, पाचन उत्सर्जन एवं तंत्रिका तंत्र के कार्य विधि में कौन सहायक होता है? बताइए, पाचन उत्सर्जन एवं तंत्रिका तंत्र के कार्य विधि में कौन सहायक होता है? पोटेशियम, आयोडीन, सोडियम या इनमें से कोई नहीं? बिल्कुल जी, अगले संडे से आपकी एक एक नई मैं शुरुआत करने जा रही हूँ, ठीक है, अभी डिस्कस नहीं हुआ है बट लेकिन वो होता है ना कि कुछ नया हम बच्चों के लिए कर रहे हैं, तो चलो उनको एक बार बता देते हैं। तो क्या है बेटा, मैं एक थोड़ा सा एक संडे स्पेशल मैं आपके लिए कुछ लेके आ रही हूँ, अभी नाम वगैरह इतना सोचा नहीं है। उसमें क्या है कि आप लोग एक शिकायत रहती है ना कि मैम कुछ मतलब थोड़ा मन करता है, देखो ऑफलाइन अगर होती तो आप लोग बिल्कुल फेस टू फेस बैठते, अपनी प्रॉब्लम्स डिस्कस किया करते। तो कुछ एक ऐसा शो आएगा मेरा जो आपका आधे घंटे का हुआ करेगा, जिसमें मैं आपके सिर्फ मैसेज पढ़ूंगी। आप लोगों की शिकायत भी रहती है, ठीक है, आपकी कोई प्रॉब्लम है, तैयारी कैसे करनी है, कैसे खुद को बूस्टअप करना है, इस तरह का वो आपका एक शो होगा थर्टी मिनट का, ठीक है। चलो भाई बताइए, पाचन उत्सर्जन एवं तंत्रिका के कार्य विधि में इनमें से हमारा कौन सा एलिमेंट सहायता करता है बेटा? आपका सोडियम। कौन करता है आपका? सोडियम करता है। जिनके क्वेश्चन गलत हो रहे हैं ना वो देखते रहना गलत हो क्यों रहे हैं। अरक्तता रोग के उपचार में किस समस्थानिक का प्रयोग किया जाता है? अरक्तता रोग के उपचार में इनमें से, यानी अगर किसी के अंदर खून कम बनता है तो इनमें से हम किसका इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे उस, उस इंसान के शरीर में खून बनना शुरू हो जाता है? हाँ जी फटाफट बताइए, अरक्तता के उपचार में किस समस्थानिक का उपयोग करते हैं बेटा आपका? किसका? आयरन 59 का। आयोडीन 131 का इस्तेमाल किया जाता है किसमें बेटा आपका? गोइटर डिजीज में। किसमें बेटा आपका? गोइटर डिजीज में। देन उसके बाद कोबाल्ट 60 का मैं आपको बता चुकी हूँ, कैंसर के उपचार में किया जाता है। और बेटा फास्फोरस 30 का हम लोग, फास्फोरस 32 का इस्तेमाल हम मेनली या आमतौर पर ल्यूकेमिया में कर लेते हैं। किसमें बेटा आपका? ल्यूकेमिया यानी ब्लड कैंसर में हम लोग फास्फोरस 32 का इस्तेमाल कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है, लाइसोसोम्स के खोजकर्ता इनमें से कौन है? लाइसोसोम्स के खोजकर्ता इनमें से कौन है? फटाफट एक बार जरा शेयर करो भाई। भाई देखो 500 प्लस लेके जाओ फटाफट से। मुझे पता है छोटी वैकेंसी है, ठीक है, लोग कम ही देखेंगे, लेकिन कोई बात नहीं भैया, देखने वाले होने चाहिए थोड़े से कि भाई बच्चों तक रीच पहुंचे कि ये भी फॉर्म निकला हुआ है, ये भी वैकेंसी हमारी आई हुई है। ओके बताओ भाई, लाइसोसोम्स के खोजकर्ता इनमें से कौन है? हाँ, कट ऑफ बताऊंगी बेटा, बिल्कुल इस सेशन, इस क्लास के बाद मेरा 10 बजे एक और सेशन लगा होगा, आपने देखा भी होगा, जिसमें आपको कट ऑफ के बारे में बताने वाली हूँ। ठीक है, बताइए लाइसोसोम्स के खोजकर्ता बेटा आपके कौन है? डी डूबे साहब। किसने की थी? डी डूबे ने आपके लाइसोसोम्स की खोज की थी। कोशिकीय संवहन एवं जैविक क्रियाओं का नियंत्रण किससे किया जाता है? कोशिकीय संवहन एवं जैविक क्रियाओं का नियंत्रण किससे किया जाता है? आयोडीन, पोटेशियम, फास्फोरस या फिर कैल्शियम। क्विकली फटाफट आंसर कीजिए, फटाफट आंसर कीजिए। कोशिकीय संवहन एवं जैविक क्रियाओं का नियंत्रण इनमें से किससे किया जाता है आपका बेटा? पोटेशियम से। किससे किया जाता है आपका? पोटेशियम से किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, सजीव कार्बनिक वस्तु की आयु को निर्धारित करने के लिए किस विधि का प्रयोग करते हैं? सजीव कार्बनिक वस्तु की आयु निर्धारित करने के लिए किस विधि का उपयोग करते हैं? 500 प्लस तो यार ऐसे हो जाना चाहिए, क्लास शुरू हुई है 5 मिनट के अंदर जाना चाहिए 500 प्लस, तो तब मजा आता है यार क्लास करने में ना। तो ये आप लोगों की जिम्मेदारी होती है। देखो संडे के भी दिन मैं क्लास लगा रही हूँ, रात का समय आपको दिख ही रहा है कि भैया 9 बज रहे हैं रात के, ठीक है, 10 बजे फिर मेरा सेशन है, 11 बजे मैं अपने घर पहुंचूंगी। पहले मैंने आपका संडे ऑफ कर दिया था, कुछ दिन तक आपका संडे ऑफ रहा, लेकिन लगातार बच्चों के मैसेज आ रहे थे कि मैम प्लीज चाहे 1 घंटे की क्लास लो लेकिन संडे को क्लास लो। तो मुझे देखो ये इतना गंदा रिस्पॉन्स नहीं चाहिए आपको। अगर मैं संडे अपना आपको दे रही हूँ, ठीक है, अपनी फैमिली से हटकर आपके लिए अगर संडे को समय दे रही हूँ, that's mean कि भैया तुम लोगों का फिर भयंकर वाला सपोर्ट चाहिए, वो एकदम बिल्कुल जुनून वाला। ठीक है, बताइए किसका इस्तेमाल करते हैं हम लोग? कार्बन 14 का। किसका बेटा? कार्बन 14 का इस्तेमाल करते हैं। जीव द्रव्य के खोजकर्ता कौन है? जीव द्रव्य के खोजकर्ता कौन है? Robert Brown, George Royal, Purkinje या इनमें से को, कोई नहीं। देखो बेटा, protoplasm is a physical basic unit of life. ठीक है, जीव द्रव्य बहुत <coughs> जीव द्रव्य <coughs> भाई धूल कहां से कर दी इन लोगों ने। जीव द्रव्य <coughs> जीवन का भौतिक आधार है, ये बात एक्चुअली में कही थी किसने बेटा? हमारे जूलियस हक्सले साहब ने। ये बात एक्चुअली में किसने की थी? आपके जूलियस हक्सले साहब ने की थी, लेकिन इसको एक्सप्लेन किया था आपके पुरकिंजे साहब ने। किसने किया था? पुरकिंजे। तो अधिकतर आपको ऑप्शन में पुरकिंजे ही मिलेगा कि जीव द्रव्य की खोज एक्चुअली में जूलियस हक्सले ने की थी, लेकिन एक्सप्लेन किया था पुरकिंजे साहब ने, इसलिए हम लोग पुरकिंजे ही सही आंसर मानते हैं। थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण किससे किया जा सकता है? बताइए, थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण किससे किया जा सकता है? सोडियम से, आयोडीन से, लोहे से या इनमें से कोई नहीं? फटाफट आंसर कीजिए। क्लास के लास्ट में 10 मिनट का टाइम रख लो मैम। बेटा दूसरा सेशन ही लगवाया है मैंने इस वजह से, जिससे ताकि कोई कंफ्यूजन ना हो, क्योंकि बेटा बहुत बच्चे कट ऑफ देखेंगे ना, तो वो कट ऑफ देखने वालों के लिए अलग सेशन इसीलिए लगवाया जिससे ताकि उनको भाई बहुत बच्चे ऐसे होते हैं जिनको पूरी क्लास नहीं देखनी, दैट्स वाई कि बेटा अलग सेशन ही वो आपका लगा हुआ है। फटाफट बताइए, थायराइड ग्रंथि का नियंत्रण इनमें से कौन करता है, या थायराइड ग्रंथि के लिए इनमें से कौन सा एलिमेंट जरूरी होता है? आपका आयोडीन। ठीक है, आयोडीन की कमी से आपको क्या गोइटर डिजीज हो जाता है, जिसमें आपकी क्या होती है, थायराइड ग्रंथि आपकी सूजन आ जाती है, आपके गले में सूजन आ जाती है। भारत की प्रसिद्ध लेगुन चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? भैया ये ज्योग्राफी का क्वेश्चन क्यों डाल दिया है? भारत की प्रसिद्ध लेगुन चिल्का झील किस राज्य में स्थित है? भाई बाहर कर रहे हैं लोग, ये लोग सफाई, <laughs> और बाहर यहाँ से क्या आ रही है, अंदर क्या आ रही है, पूरी धूल आ रही है। ठीक है, तो बीच बीच में खांसी आती रहेगी मेरे को। बिल्कुल जी, भारत की प्रसिद्ध लेगुन चिल्का झील आपकी किस राज्य में स्थित है बेटा? ये आपकी ओडिशा में। इतनी ज्योग्राफी मुझे भी आती है भाई। अनाज के परिरक्षण में सामान्यतः किसका प्रयोग किया जाता है? अनाज के परिरक्षण में या फिर एज अ प्रिजर्वेटिव इनमें से हम किसका इस्तेमाल कर सकते हैं? क्विकली आंसर कीजिए। As a preservative, as a preservative हम इनमें से किसका इस्तेमाल कर सकते हैं? एज अ प्रिजर्वेटिव हम इनमें से किसका इस्तेमाल कर सकते हैं बेटा? सोडियम बेंजोएट का हम लोग एज अ प्रिजर्वेटिव के रूप में इस्तेमाल करते हैं। साइलेंट वैली जिसमें दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु पाए जाते हैं किस राज्य में है? साइलेंट वैली जिसमें आपके दुर्लभ और नष्ट प्राय पशु पाए जाते हैं, ये आपकी किस राज्य में है बेटा? ऑब्वियसली ये आपकी किसमें है? केरल में। किसमें है बेटा? ये आपकी केरल में। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आंखों में वर्ण दर्श, दर्श, वर्ण दर्शन यानी कलर विजन किसकी मौजूदगी से प्रभावित होता है? कलर विजन का मतलब होता है इक्वल टू कलर ब्लाइंडनेस, आप लोग समझ सकते हो, थोड़ा सा कलर ब्लाइंडनेस से अलग होती है कि कुछ पर्टिकुलर कलर्स लोगों को नहीं दिखते। कलर ब्लाइंडनेस में तो आपका लाल, हरा और नीला नहीं दिखते, तीन प्राइमरी कलर है आर जी बी यानी कि आपका लाल, हरा और नीला नहीं दिखाई देते, लेकिन इसमें क्या होता है, थोड़ा सा येलो भी नहीं दिखाई देता है। ठीक है, मतलब कुछ पर्टिकुलर कलर्स होते हैं जिनको देखने में प्रॉब्लम होती है। हमारी आंखों में दो टाइप के सेल्स पाए जाते हैं, एक होता है रोड सेल्स, एक होते हैं आपके कोन सेल्स। ठीक है, रोड सेल्स हमको व्हाइट और ब्लैक कलर देखने में मदद करते हैं और कोन सेल्स हमको रंगीन वस्तुएं यानी कि कलरफुल चीजें देखने में मदद करते हैं। तो उनकी कौन सी सेल्स में, शंकु कोशिकाओं में, शंकु कोशिकाओं में उनके क्या हो जाती है बेटा, प्रॉब्लम हो जाती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव में गुर्दे का रोग किस प्रदूषण से होता है? मानव में गुर्दे का रोग इनमें से किसके प्रदूषण से होता है? लोहा, कैडमियम, सीसा या इनमें से कोई नहीं? क्विकली आंसर कीजिए, फटाफट आंसर कीजिए यार, वन के प्लस लेके जाओ फटाफट से। मेरा आज का टारगेट था कि बार्क चाहे छोटी वैकेंसी है भाई, जब मैंने सुबह साढ़े नौ बजे आपको पता है एक दिन पंद्रह सौ लिया था, तो यार अब तो रात का नौ बज रहे हैं, ठीक है ना, अब तो सब लोग फ्री हो, इसलिए मैंने सुबह नहीं लगाई थी क्योंकि सुबह तुम लोग सो के नहीं उठोगे नौ बजे।
है ना। थोड़ी देर के लिए सोना बेबी बाबू को छोड़ दो, एक घंटे की बात है, एक घंटे की क्लास अटेंड कर लो, उसके बाद में दस मिनट का सेशन है, उसके बाद में वो सोना बेबी बाबू को पांच मिनट में मना लेना, लड़कियां जल्दी मान जाती हैं, पता है तुम्हें, है ना। चलो भाई, मानव में मानव में गुर्दे का रोग किसकी वजह से होता है? आपका कैडमियम की वजह से। अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या है, भारत में कितने प्रतिशत भाग पर वन पाया जाता है? भारत में कितने प्रतिशत भाग पर वन पाया जाता है बेटा आपका चौबीस प्रतिशत। कितने? चौबीस प्रतिशत। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या है, प्रोटीन के अमीनो अम्ल में कौन सा एंजाइम उत्प्रेरक का कार्य करता है? प्रोटीन के अमीनो अम्ल में इनमें से कौन सा एंजाइम एज अ कैटलिस्ट या फिर उत्प्रेरक की तरह कार्य करता है? कौन करता है बेटा आपका? पेप्सिन करता है। कौन करता है? पेप्सिन करता है। किसी वृक्ष के आयु का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? किसी वृक्ष की आयु का निर्धारण किसके द्वारा किया जाता है? क्विकली आंसर कीजिए। दिल्ली पुलिस के लिए क्लास कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हो बेटा, ऐसी कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है, कर सकते हो भाई, इजीली कर सकते हो। क्लास सबके लिए कर लो, कोई दिक्कत नहीं है भाई, ज्ञान ही तो मिल रहा है, ज्ञान कहीं से भी मिले ना बटोर लेना चाहिए, है ना, क्योंकि यही एक ऐसी चीज है जो बांटने से बढ़ता है। बाकी दुनिया की सारी चीजें है ना, सब चीजें मतलब तुम बांटोगे ना उन्हें वो घट जाएंगी, पैसा, प्रॉपर्टी, है ना, सब चीजें बांटने से घटती हैं, लेकिन बस एक ज्ञान ही ऐसी चीज होती है जो बांटने से और ज्यादा बढ़ता है। तो जितना हो सके शेयर करो, जितना हो सके उतना आप लोग मतलब जो भी आपको जहां से भी मिलता है ना बेटा ग्रैब कर लिया करो। बिल्कुल जी, किसके बेटा? वलय के आधार पर। देखो हमारा जो पेड़ होता है उसमें जो ये, जब आप पेड़ को काटते हो तो ऐसे गोल गोल जो उसके सर्कल होते हैं, इन सर्कल्स को काउंट किया जाता है और पेड़ की उम्र का पता लगाया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कोई नाव डूब जाएगी जब वह अपने भार के अपने भार के ब्लैंक हटाएगी। कोई भी नाव आपकी कब डूब जाएगी? <coughs> कोई भी नाव आपकी कब डूब जाएगी? क्विकली आंसर कीजिए। कोई भी नाव आपकी कब डूब जाएगी? देखो भाई ये आपका पानी है, ठीक है, ये आपका पानी है, तो ये आपकी नाव है, यहाँ ये आपकी नाव है, तो इसके डूबने के चांसेस कब है? जब नाव का वजन ज्यादा होगा। जब नाव का वजन अगर ज्यादा होगा, ये उतना पानी अगर नहीं हटा पाई तो ये क्या करेगी बेटा? ये आपकी डूब जाएगी, ये आपकी डूब जाएगी। तो ऑब्वियसली जब ये क्या करेगी, जब वह पानी अपने भार से कम हटाएगी तब क्या होगा बेटा? ये आपकी डूब जाएगी, ठीक है, तब ये आपकी डूब जाएगी। ओके जी, अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि मानव शरीर में डिहाइड्रेशन होता है, मानव शरीर में डिहाइड्रेशन क्यों होता है?
मानव शरीर में डिहाइड्रेशन क्यों होता है? क्विकली आंसर कीजिए। नेट स्लो है भाई, मेरा स्लो है कि आपका स्लो है, ये बता दो पहले जरा। कृष्णा यार धूल आ रही है अंदर, हम्म बंद कर दे फिर पांच मिनट के लिए ना, क्योंकि धूल बिल्कुल अंदर आ रही है। हाँ जी, मानव शरीर में डिहाइड्रेशन, मानव शरीर में डिहाइड्रेशन भैया सिंपल सी बात है, जल की कमी से। किसकी कमी से? जल की कमी से। देखो यार इतने तो इजी क्वेश्चन है, इनके भी तुम लोग आंसर नहीं कर पा रहे हो, इससे ज्यादा इजी क्वेश्चन क्या ही आएंगे एग्जाम में। मांसपेशियों के संचालन एवं तंत्रिका तंत्र की कार्यविधि में सहायता किस खनिज लवण के द्वारा की जाती है, बताइए। मांसपे या फिर ये कहिए कि इनमें से कौन सा एलिमेंट है जो कि हमारी मांसपेशियों के लिए, जो कि हमारी मांसपेशियों के लिए जरूरी है, बताइए। इनमें से कौन सा एलिमेंट है जो हमारी मांसपेशियों के लिए जरूरी होता है, या उनमें थकान अगर हो जाती है तो उसको दूर करने में, उसको हटाने में कौन सा एलिमेंट है जो कि मदद करता है? तो कौन मदद करता है आपका? मैग्नीशियम। कौन मदद करता है? बिल्कुल जी आपका मैग्नीशियम। मैग्नीशियम हमारी मांसपेशियों के लिए और पत्तों के लिए, किसके लिए बेटा? जो हमारी प्लांट होती है उनमें जो लीव्स होती है, दोनों के लिए ही जरूरी है। या फिर क्वेश्चन पूछा जाता है मैग्नीशियम हमारे शरीर में या प्लांट्स में कहाँ पाया जाता है? तो प्लांट्स में पत्तियों में पाया जाता है, क्लोरोफिल के अंदर, और हमारे शरीर में मसल्स में पाया जाता है। औद्योगिक शहर को प्रदूषित करने वाला घना धूल और SO2 युक्त कोहरा क्या कहलाता है, बताइए। देखो आपने सुना होगा एक टर्म क्या, स्मोग, सुना होगा ना कि भाई स्मोग हो रखा है, है ना, बहुत ज्यादा स्मोग हो चुका है। स्मोग क्या होता है कि जब धुआं और कोहरा दोनों मिल जाते हैं तो उसको हम क्या बोलते हैं बेटा, उसको हम क्या बोल देते हैं आपका स्मोक बोल देते हैं। ओके जी, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आपका अगला क्वेश्चन क्या है भाई, कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है? इनमें से कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है? क्विकली आंसर कीजिए। लाइक अभी तुम लोगों ने बहुत कम किया है क्लास को, एक बार लाइक कर दो फटाफट सारे बच्चे। हाँ जी सारे बच्चे लाइक कर दीजिए। कौन सा विटामिन कैल्शियम के अवशोषण में सहायक है? इनमें से कौन सा विटामिन है जो कि हमारे शरीर में कैल्शियम को अवशोषित करने में मदद करता है? Vitamin D. देखो विटामिन ई का, विटामिन ए का केमिकल नेम क्या होता है? रेटिनोल। फटाफट बताओ, रेटिनोल। इसकी कमी से कौन कौन सी बीमारियां होती हैं? जीरोफ्थैल्मिया, जीरोफ्थैल्मिया, केराटोमलासिया, केराटोमलासिया, ठीक है। और एक क्या बेटा आपका नाइट ब्लाइंडनेस, क्या बच्चा आपका नाइट ब्लाइंडनेस, ठीक है जी। देन उसके बाद में विटामिन बी का केमिकल नेम क्या होता है आपका? थायमिन। विटामिन बी का केमिकल नेम होता है thiamine. Actually vitamin B one का, और इसकी कमी से बेरी बेरी, कौन सी बेटा? बेरी बेरी डिजीज होती है। विटामिन डी का केमिकल नेम होता है कैल्सीफेरोल, क्या होता है? कैल्सीफेरोल। और इसकी कमी से कौन सा बेटा? रिकेट्स रोग होता है, इसकी कमी से रिकेट्स रोग होता है। विटामिन सी का केमिकल नेम क्या है आपका? एस्कॉर्बिक एसिड, एस्कॉर्बिक एसिड। और इसकी कमी से क्या बेटा? स्कर्वी डिजीज होती है, स्कर्वी डिजीज जिसमें से मसूड़ों में से खून आना शुरू हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हमारा अगला क्वेश्चन क्या है भाई, आ जाइए। अच्छा, एक और आपका बहुत ही प्यारा सा मोटिवेशनल थॉट क्या है बेटा, कि खुद को इतना परफेक्ट बना दो, खुद को इतना परफेक्ट बना दो कि जिसने भी आपको ठुकराया है, अब यहाँ पर जो हमारे कुछ टूटे दिल के आशिक लोग होंगे उनको ये बात बहुत ज्यादा मोटिवेट करेगी कि जिसने भी आपको ठुकराया है वो आपकी एक झलक देखने को तरस जाए। ठीक है, सिंपल सी बात है, कामयाब हो तो देखो जो आपको छोड़ के गया है या गई है वो खुद पर जरूर पछताएगी एक ना एक दिन कि यार अच्छा होता ना अगर उसको हाँ बोली होती, आज देखो यार कितना बड़ा उसका फैन फॉलोइंग है, कितने लोग उसकी मतलब एक तरह से दाद देते हैं कि भाई देखो बनना है तो उसके जैसा बनो, है ना, वो वाली चीज होनी चाहिए। और अगर कुछ नहीं कर पाए तो पता है वही कल को आगे ताना मारेगी, देखो इसलिए तो तुम्हें मैंने छोड़ दिया था, खुद के लिए कुछ नहीं कर पाए, मेरे बच्चों का पेट क्या पालते। तो हमेशा सबसे पहले लाइफ में गोल जो हमारा होना चाहिए वो हमारी कामयाबी होनी चाहिए। आप कामयाब हो ना तो दुनिया आपको फॉलो करेगी, ठीक है, सब आपके जैसा बनना चाहेंगे, आपकी बुराइयां भी अच्छाई नजर आएगी यार दुनिया को। लेकिन अगर तुम कामयाब नहीं हो ना तो चाहे बेटा आज के समय में ना तुम चाहे श्रवण कुमार बन लो, आज के समय में श्रवण कुमार की उतनी वैल्यू नहीं है जितना पैसे की वैल्यू। अपने माँ बाप भी एक समय आने पर ना ये बोल देते हैं कि पैसा कमाओ, है ना, कुछ करो, कुछ नाम कमाओ, इसलिए पैदा किया था तुम्हें, हमारा नाम खराब करोगे, है ना। तो भैया अब समय वो गया, अब समय बदल चुका है, ठीक है, राम राज्य नहीं है अब, हमें जिस युग में हम हैं हमें उसके हिसाब से ढलना है, उसके हिसाब से आगे बढ़ना है, ठीक है। चलो भाई अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार, क्या है, एक्यूपंचर क्या है बताइए, एक्यूपंचर क्या है, क्विकली आंसर कीजिए, एक्यूपंचर क्या है, फटाफट आंसर कीजिए भाई, एक्यूपंचर क्या है, अरे थोड़ा जल्दी जल्दी आंसर किया करो यार। आशु शर्मा बिल्कुल कर सकते हो बेटा। एक्यूपंचर क्या है क्विकली बताइए। एक्यूपंचर है एक ऐसी विधि जिसमें हम बीमारियों का इलाज सुइयों से करते हैं, ठीक है, जिसमें हम बीमारियों का इलाज सुइयों से करते हैं। अगला क्वेश्चन क्या है, मछली के यकृत में इनमें से कौन सा विटामिन पाया जाता है? मछली के यकृत का जो तेल होता है इनमें से कौन सा विटामिन पाया जाता है? मछली के यकृत में जो आपका तेल होता है इनमें से कौन सा विटामिन आपका पाया जाता है बेटा? आपका विटामिन ए और डी दोनों ही पाए जाते हैं, ठीक है, पाए देखो दोनों ही जाते हैं, ए भी पाया जाता है और डी भी पाया जाता है, लेकिन ज्यादा अमाउंट में विटामिन डी पाया जाता है, ठीक है, लेकिन ज्यादा अमाउंट में विटामिन डी पाया जाता है। विटामिन डी का केमिकल नेम फटाफट से लिखो, कैल्सीफेरोल, बेटा रट जाएंगे ये आपको नाम। विटामिन ए का नाम रेटिनोल, विटामिन ए के नाम रेटिनोल, विटामिन बी का नाम थायमिन, विटामिन ई का नाम आपका क्या, टोकोफेरोल। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है हमारा, वायु में तापमान बढ़ने पर ध्वनि के वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? वायु में तापमान बढ़ने पर ध्वनि के वेग पर क्या प्रभाव पड़ेगा? मैंने आपको बताया था V is proportional to under root T, और ये T जो है बेटा ये आपका केल्विन में होना चाहिए, ये आपका केल्विन में होना चाहिए। तो अगर टेम्परेचर बढ़ेगा तो आपकी वेलोसिटी भी बढ़ जाएगी। एस्ट्रोजन एक हार्मोन है जो पाया जाता है पुरुष में, स्त्रियों में, दोनों में या पशुओं में।
एस्ट्रोजन एक हार्मोन है जो किसके अंदर पाया जाता है? पुरुष में, स्त्रियों में, दोनों में, या फिर आपका पशुओं में, या फिर आपका पशुओं में। तो देखो बेटा, मेल्स के अंदर जो मेल कैरेक्टर के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, क्या उस हार्मोन का नाम होता है टेस्टोस्टेरोन, टेस्टोस्टेरोन, ठीक है जी। फीमेल में आपका पाया जाता है फीमेल कैरेक्टरिस्टिक्स के लिए एस्ट्रोजन, और एक और, और हार्मोन होता है जिसका नाम क्या है? प्रोजेस्ट्रोन। और ये प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन जो है ये, ये बेटा आपका कब एक्टिव होता है? जब आपकी कोई भी फीमेल प्रेग्नेंट होती है, जब आपकी कोई भी फीमेल प्रेग्नेंट होती है उस समय पर प्रोजेस्ट्रोन हार्मोन पाया जाता है। क्लियर? तो एस्ट्रोजन किस में पाया जाने वाला आपका हार्मोन है? स्त्रियों में, यानी कि फीमेल्स में। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है। पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण होता है, बताइए फटाफट। पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण होता है विषाणु द्वारा, प्रोटोजोआ द्वारा, जीवाणु द्वारा, या इनमें से कोई नहीं। पारिस्थितिकी तंत्र में नाइट्रोजन का परिसंचरण सबसे ज्यादा कौन करते हैं? नाइट्रोजन का परिसंचरण सबसे ज्यादा बेटा आपके कौन करते हैं? आपके जीवाणु करते हैं। कौन करते हैं बेटा? आपके जीवाणु करते हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है। जंग रोधी इस्पात बनाने के लिए किस मिश्र धातु का प्रयोग करते हैं? जंग रोधी इस्पात बनाने के लिए किस मिश्र धातु का प्रयोग करते हैं? फटाफट आंसर कीजिए। जंग रोधी इस्पात बनाने के लिए इनमें से हम किस मिश्र धातु का उपयोग करते हैं? यार बहुत कम संख्या है तुम्हारी, इतनी नहीं एक्सपेक्ट की थी मैंने, इतनी कम संख्या एक्सपेक्ट नहीं की थी भाई, है ना? बिल्कुल जी। तो जंग रोधी इस्पात बनाने के लिए इनमें से किस मिश्र धातु का उपयोग करते हैं हम लोग? क्रोमियम और निकल का। किसका? क्रोमियम और निकल का। धातु तार में वैद्युत धारा का प्रवाह किसके कारण होता है? धातु तार में वैद्युत धारा यानी कि अगर किसी भी तार के अंदर इलेक्ट्रिसिटी कंडक्ट करती है तो किसकी वजह से करेगी? प्रोटॉन की वजह से, इलेक्ट्रॉन की वजह से, न्यूट्रॉन की वजह से, या इनमें से कोई नहीं? बिल्कुल जी, किसके द्वारा बेटा आपका? इलेक्ट्रॉन के द्वारा, ठीक है। यानी किसी भी मेटल के अंदर आपके इलेक्ट्रिसिटी को कौन कंडक्ट कराते हैं? फ्री इलेक्ट्रॉन कंडक्ट कराते हैं। अपोहन यानी डायलिसिस का प्रयोग किसकी क्रिया को पूरा करने के लिए किया जाता है? इनमें से कौन सा ऑर्गन है अगर वो डैमेज हो जाएगा तो फिर हमें क्या करना पड़ता है? डायलिसिस करना पड़ता है, फिर हमें डायलिसिस करना पड़ता है। बेटा एक्चुअली क्या है, जो ये ऐसे वाली डस्ट होती है ना, पोल्यूटेड डस्ट जो होती है, उसको मैं, उससे मेरे को क्या है बेटा, एलर्जी है, अब यहाँ पर वो बाहर सफाई कर रहे थे तो ये डस्ट जो होती है पोल्यूटेड डस्ट होती है, ठीक है। अब ये थोड़ी बहुत जो मेरी नोज के अंदर चली गई है, अब ये मुझे लगातार मतलब ईचिंग होती रहेगी नाक में, तो एलर्जी है मुझे एक्चुअली इससे, ठीक है। किसका बेटा? बिल्कुल जी, किसका बेटा? किडनी। अगर आपकी किडनी खराब हो जाएगी, किडनी का काम क्या है? देखो हमारे शरीर में किडनी का काम क्या होता है बेटा, ये आपके खून को फिल्टर करती है, ये हमारे शरीर में खून को फिल्टर करती है। तो अगर किडनी खराब हो जाएगी तो फिर हम क्या करते हैं भाई, आर्टिफिशियल रूप से किसी भी बंदे का क्या करते हैं बेटा, आपके खून को फिल्टर किया जाता है और इस प्रोसेस को हम लोग क्या बोलते हैं, आपका डायलिसिस बोलते हैं। फेफड़ों का काम क्या होता है, ये हमारे शरीर में खून को प्योरीफाई करते हैं। देखो प्योरिफिकेशन में और फिल्टरेशन में अंतर होता है। प्योरिफिकेशन का मतलब होता है, ब्लड के प्योरिफिकेशन का मतलब होता है कि आप हमारे शरीर से जब कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालकर उसमें ऑक्सीजन मिला दी जाती है तो इसको हम प्योरिफिकेशन बोलते हैं। और फिल्टरेशन का मतलब होता है कि जो टॉक्सिक एलिमेंट होते हैं जैसे अमोनिया, यूरिया, इनको छान कर आपका क्या निकाल दिया जाता है बेटा, अलग निकाल दिया जाता है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं आपका, इसको हम लोग आपका क्या बोलते हैं बेटा, फिल्टरेशन बोलते हैं। हार्ट का काम क्या होता है बताना जरा, हार्ट का काम क्या होता है, क्विकली आंसर कीजिए। हार्ट का काम क्या होता है, हार्ट का काम क्या होता है बताओ भाई। लक्ष्मीना कुमारी बेटा ऐसा है ना, औकात में रह के बात करो, ठीक है ना। अगर तुम लोग ये सोच रहे हो ना कि यहाँ मैंने कमेंट पढ़ लिया और मैं उस कमेंट को आपका पढ़ के फिर बहुत अच्छा रिप्लाई करूंगी या यहाँ पर तुम्हारे लिए बहुत अच्छे वाला ओ वाओ ग्रेट बोलूंगी, तो बेटा ऐसा है ना, कान पे एक तमाचा लगेगा खिंच के, तमीज नहीं है तुम लोगों को बात करने की। अपने घर में जाके ना अपनी माँ बहन को बोला करो तुम ये सारी बातें, आई बात समझ में तुम्हें? सामने होते ना अभी तो तमाचा छोड़ो, चप्पल मारती मुंह पे खींच के भी, आई बात समझ में? औकात में रह के बात किया करो तुम लोग। जिस मोबाइल को हाथ में पकड़ के बैठे हो ना, ये भी तुम्हारी बाप की कमाई का है, तुम्हारी इतनी भी औकात नहीं है कि एक मोबाइल भी खरीद सको तुम लोग। बेइज्जती कराने आते हो यहाँ लोग अपनी क्लास में, तो बेइज्जती कराने यहाँ और बहुत सारे प्लेटफॉर्म है वहां करा लिया करो। ज्यादा शौक है तो सामने आके खड़े हो जाओ, अच्छे वाली बेइज्जती करूंगी, इतना ही शौक है अगर बेइज्जती कराने का। बिल्कुल जी, देखो सारे के सारे बच्चे अब आप लोग समझ चुके हो, ठीक है, किसका काम होता है बेटा आपका ब्लड पंपिंग का, ठीक है। आज किसी ने लिखा, लिखा कि मैम हार्ट का काम क्या होता है, नहीं तो बच्चे लिखते थे मैम टूटने का, है ना। ओके समझ में आया? तो बेटा क्या होता है आपका, ब्लड को पंप करने का काम होता है। अगला क्वेश्चन क्या है, एक बार जरा सुन लीजिए। कंप्यूटर का दिमाग किसे कहा जाता है? कंप्यूटर का दिमाग किसे कहा जाता है?
कुछ लोग इतने बेशरम होते हैं कि इनको अपनी बेइज्जती भी रियलाइज नहीं होती है, ठीक है ना। हाँ बेटा, वीआईपी जी डेली होती है। ऑनलाइन को ना तुम लोगों ने ऐसे समझ के रखा है कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, क्या कर लेंगे, और स्पेशली लड़कियों को तो आपने ऐसे समझ के रखा है कि अच्छा फीमेल फीमेल है, क्या ही जवाब देगी यार, कुछ भी बोल लेते हैं, एक इसका आराम से इसका फिर अपना इसका मैम्स बनाएंगे, आराम से कोई भी फनी वीडियो बनाएंगे, अपने चैनल पर डाल देंगे, हमें अपना लाखों व्यूज मिल जाएंगे, स्ट्राइक डलवा देंगे, परमानेंट ब्लॉक करा देंगे तुम्हारे चैनल को, ठीक है ना। हर एडुकेटर को एक जैसा मत समझा करो कि वो तुम्हारे हर एक कमेंट का रिप्लाई करेगी और तुम लोगों को पॉपुलर बनाने के लिए, खुद को पॉपुलर बनाने के लिए कुछ भी करेंगे। भैया टीचर हैं और टीचर ही रहेंगे, और तुमको ये बात समझ नहीं आती है ना तो डूब मरो कहीं जाके। बिल्कुल जी, कंप्यूटर का दिमाग इनमें से किसको कहा जाता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, यानी कि आपका सीपीयू को। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं, गलित कैल्शियम सिलिकेट को क्या कहा जाता है? गलित कैल्शियम सिलिकेट को क्या कहा जाता है? क्विकली आंसर कीजिए। गलित कैल्शियम सिलिकेट को क्या कहा जाता है? क्विकली बताइए। गलित कैल्शियम सिलिकेट को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा? आपका स्लैग बोलते हैं। क्या बोलते हैं बच्चा? आपका स्लैग बोलते हैं। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है? बताइए, टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है? टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है? क्विकली आंसर कीजिए। बिल्कुल जी, टमाटर का लाल रंग किसके कारण होता है बेटा? आपका लाइकोपिन के कारण होता है। किसके कारण होता है? आपका लाइकोपिन के कारण होता है। गाजर के रूपांतरित जड़ें हैं, या फिर गाजर इनमें से किस टाइप की जड़ है? गाजर इनमें से किस टाइप की जड़ है? क्विकली बताइए, बताइए फटाफट। गाजर इनमें से किस टाइप की जड़ है? तो बेटा गाजर किस टाइप की जड़ है आपकी? कोनिकल। गाजर कैसी होती है? नीचे से आपकी कोन की शेप की होती है, कोनिकल। मूली अगर पूछे तो बेटा मूली कैसी होती है आपकी? फ्यूजीफॉर्म होती है। तो गाजर आपकी कैसी जड़ें हैं? ये आपकी कोनिकल रूट्स होती हैं। अगला क्वेश्चन क्या है? मिर्च में चरपराहट किसके कारण होती है? मिर्च में जो तीखापन होता है, जो उसमें चरपराहट होती है, वो किसकी वजह से होती है? क्विकली आंसर कीजिए फटाफट। बिल्कुल जी, तो बेटा आपकी मिर्च में चरपराहट, इंटरेस्टिंग है यार ये क्वेश्चन तो बहुत इंटरेस्टिंग लगते हैं बच्चों को, लेकिन आप लोगों ने लाइक नहीं किया अभी तक क्लास को, लाइक करो एक बार। भाई जो नहीं बोलते होंगे वो उनकी अपनी पर्सनल लाइफ है, हर किसी को मैं वही आपको बोल रही हूँ, हर किसी को एक जैसा समझने की जरूरत नहीं है। और मैं तो भाई लिटरली बता रही हूँ, मैं इग्नोर नहीं कर सकती इन चीजों को। मेरी आज तक जब भी कभी किसी भी चीज पे बिगड़ी है ना, इसी बात पे बिगड़ी है, क्योंकि मुझे बोला जाता है नहीं मैम रिएक्ट मत करना, इग्नोर करना। सॉरी भाई मैं नहीं कर सकती इग्नोर, क्योंकि मुझे मेरे घर वालों ने सिखाया ही नहीं है इग्नोर करना।
जब तक औरत अपना सर झुकाकर, अगर गली में कोई हमें चार लड़के टोंट मार रहे हैं और अगर तुम अपना सर झुकाकर वहां से निकलोगे ना बेटा, तो वो कल को फिर बोलेंगे चार लड़के वहीं खड़े होकर, क्योंकि तुम्हें तो कुछ जवाब देना नहीं है उसको। लेकिन एक दिन ईंट उठा के सर में मारो उनके, अगले दिन सारे के सारे हॉस्पिटल में मिलेंगे और, और दस को बोलेंगे कि इसको तो कुछ बोलना मत। अपने आप को बोल्ड बनाओ भाई, अपने आप को ये ये नहीं जीने देंगे नहीं तो लोग तुम्हें। इतना बोल्ड बनाओ कि कोई तुम्हें कुछ कह ही ना पाए। और मैं हूं भाई ऐसी, मैं नहीं टॉलरेट करती किसी भी कीमत पर, क्योंकि हमारे घर में हमारे भाई पिता हैं, हमारे भाई हैं, अगर वो इन सब क्लास को देखेंगे, ऐसे कमेंट पढ़ेंगे तो उनको नहीं आएगा क्या गुस्सा? आप सोच के देखो, अगर मेरी जगह पे आपकी बहन खड़ी हो, वो आप टॉलरेट करोगे अगर आप उसकी क्लास इस समय पर देख रहे हो तो, कि कोई क्या लिख रहा है? होगा भाई अपना पर्सनल रीजन किसी का, कोई आपको अच्छे जवाब देते होंगे इस तरह कमेंट पे, हम तो नहीं देंगे भाई। अच्छे खासे क्लास का तुम लोगों को दिमाग खराब कर देते हो तुम लोग टीचर का बिल्कुल। और लिटरली ऐसे पे मन करता है कि छोड़ो यार, इन लोगों को क्या पढ़ाना, इन लोगों को पढ़ना नहीं है। मिर्च में चरपराहट किसके कारण होती है? मिर्च में चरपराहट किसके कारण होती है बेटा? आपकी कैप्सियासिन के कारण। किसके कारण बेटा? कैप्सियासिन के कारण होती है। गाजर में लाल रंग किसके कारण होता है? गाजर में लाल रंग पूछा है आपसे, नारंगी रंग नहीं पूछा है। गाजर में लाल रंग पूछा है, नारंगी नहीं। बताइए जी, बताइए फटाफट बताइए। गाजर में लाल रंग, बेटा सुबह साढ़े नौ बजे क्लास होती है डेली BARC की, तो जितने भी बच्चे हैं सुबह साढ़े नौ बजे क्लास जरूर अटेंड किया करें। ओके, कल सुबह साढ़े नौ बजे क्लास होगी, फिर शाम को चार बजे होगी। बताइए जी, गाजर में लाल रंग किसके कारण होता है आपका? एंथ्रोसाइनिन के कारण। किसके कारण बेटा आपका? एंथ्रोसाइनिन के कारण होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, प्याज में तीखा गंध किसके कारण पाया जाता है? प्याज में तीखा गंध, प्याज की जो तीखी स्मेल, जो तीखी गंध होती है वो किसकी वजह से होती है? वो किसकी वजह से होती है? क्विकली आंसर कीजिए। प्याज का तीखा गंध इनमें से किसकी वजह से पाया जाता है आपका? सल्फाइड की वजह से। किसकी वजह से बेटा आपका? सल्फाइड की वजह से। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है, बरगद के रूपांतरित जड़ को क्या कहते हैं? बरगद की रूपांतरित जड़ों को क्या कहा जाता है, या बरगद में आपकी किस तरह की जड़ें पाई जाती हैं? बरगद में आपकी किस तरह की जड़ें पाई जाती हैं? फटाफट बताइए, बरगद में आपकी किस तरह की जड़ें पाई जाती हैं बेटा? आपकी स्तंभ मूल जड़ें, ठीक है। बरगद में आपकी किस तरह की जड़ पाई जाती हैं? स्तंभ मूल जड़ें। सेकंड के लोलक का आवर्त काल कितना होता है? सेकंड के लोलक का आवर्त काल कितना होता है, यानी कि पेंडुलम का टाइम पीरियड आपका कितना होता है? पेंडुलम का टाइम पीरियड आपका कितना होता है? क्विकली आंसर कीजिए।
पेंडुलम का टाइम पीरियड आपका कितना होता है? दो सेकंड। कितना होता है? दो सेकंड। अगला क्वेश्चन क्या है? दहेलिया के रूपांतरित जड़ को क्या कहते हैं या दहलिया में आपकी किस तरह की जड़ें पाई जाती हैं? डहेलिया में आपकी किस तरह की जड़ें पाई जाती हैं? बेटा आपकी पुलकित जड़ पाई जाती हैं। कैसी जड़ पाई जाती हैं? आपकी पुलकित जड़ पाई जाती हैं। अगला क्वेश्चन है, करेले में कड़वाहट कड़वाहट किसके कारण होती है? करेले में कड़वाहट किसके कारण होती है? क्विकली आंसर कीजिए। करेले में कड़वाहट किसके कारण होती है? करेले में कड़वाहट किसके कारण होती है? आपका मोमोडर्सिन। किसके कारण होती है? मोमोडर्सिन के कारण होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, श्वसन जड़ किस प्रकार के पौधे में पाया जाता है? श्वसन जड़ किस प्रकार के पौधे में पाया जाता है? इनमें से आपका रेस्पिरेटरी रूट किसमें पाई जाती है? इनमें से आपकी रेस्पिरेटरी रूट किसमें पाई जाती है बेटा? मैनग्रोव के अंदर आपकी रेस्पिरेटरी रूट्स पाई जाती हैं। फटाफट कीजिए, समय कम है, क्वेश्चन ज्यादा है। ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग होता है, ऑप्टिकल फाइबर का प्रयोग होता है, इनमें से किसमें ऑप्टिकल फाइबर का इस्तेमाल किया जाता है? एंडोस्कोपी में हम लोग किसका बेटा आपका ऑप्टिकल फाइबर का इस्तेमाल करते हैं। बुढ़ापे की प्रक्रिया के अध्ययन को क्या कहा जाता है? बुढ़ापे के प्रक्रिया के अध्ययन को क्या कहा जाता है? क्विकली आंसर कीजिए फटाफट। बुढ़ापे की प्रक्रिया के अध्ययन को हम लोग क्या बोलते हैं आपका? जीरेंटोलॉजी। क्या बोलते हैं बच्चा? जीरेंटोलॉजी। ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा एक बार क्या है। कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए किस गैस का प्रयोग करते हैं? जो भी बच्चे नए आए हैं, अगर आपको डेली इस तरह की बेटा क्लासेस मुझसे लेनी है, अटेंड करनी है, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना और बेल आइकन में ऑल को प्रेस करना। और कल सुबह साढ़े नौ बजे सारे बच्चे आएंगे क्लास में। ओके, कच्चे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए हम किसका इस्तेमाल करते हैं? एसिटिलीन गैस का। जब हम कैल्शियम कार्बाइड पर पानी का छिड़काव करते हैं तो बेटा वहां से आपके क्या बनती है? एसिटिलीन गैस बनती है। और ये एसिटिलीन गैस फलों को कृत्रिम रूप से, फलों को कृत्रिम रूप से यानी कि आपकी आर्टिफिशियल रूप से पकाने में मदद करती है। ठीक है, ओके, अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? बहुत अधिक पकाना और खाद्य तेलों को, यानी कि अगर आपने एक बार तेल में पकोड़े बना लिए और दोबारा तुम उसी तेल में अगर कचौड़ी या फिर आप लोग पूड़ी बनाने जा रहे हो तो इनमें से एक ऐसा कंपाउंड होता है जो तेल के अंदर बन, बन जाता है और वो हमारे शरीर में क्या कैंसर के लिए रेस्पॉन्सिबल हो सकता है। वो इतना खतरनाक होता है कि हमको क्लास का टाइम दिग्विजय बेटा कल सुबह साढ़े नौ बजे, ठीक है। क्या बेटा आपका बहुत अधिक खाना, बहुत अधिक पके हुए या तेल को बार बार इस्तेमाल करने से उसके अंदर बेंजापायराइन बन जाता है। उसके अंदर आपका बेंजपायराइन नाम का एक कैंसर, आपका एक कार्सिनोजेनिक कंपाउंड बन जाता है। ठीक है, किसी द्रव का पृष्ठ तनाव अणुओं के मध्य किस बल के कारण होता है? किसी पृष्ठ का, किसी द्रव का पृष्ठ तनाव अणुओं के मध्य किस बल के कारण होता है? क्विकली आंसर कीजिए।
किसी द्रव का पृष्ठ तनाव अणुओं के मध्य, देखो बेटा पृष्ठ तनाव जब आपका एक ही लिक्विड हो, जब आपका एक ही टाइप का लिक्विड हो तो उसके अणुओं के मध्य कौन सा बल लगता है? ससंजक बल, यानी कि कोहेसिव फोर्स लगता है। लेकिन अगर आपके कोई दो हो, अगर आपके कोई दो लिक्विड हो तो उनके उनके आपके अणुओं के बीच में कौन सा फोर्स लगता है? असंजक बल या फिर आपका कोहेसिव फोर्स लगता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है। भारत में फसलों के कुल क्षेत्रफल में सबसे अधिक किस फसल की खेती होती है? फटाफट आंसर, आंसर कीजिए। भारत में फसलों के कुल क्षेत्रफल में सबसे अधिक किस फसल की खेती होती है? आपकी चावल की। किसकी होती है बच्चा? आपकी चावल की खेती होती है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। केंद्रक का विभाजन क्या कहलाता है? केंद्रक का विभाजन क्या कहलाता है? फटाफट आंसर कीजिए। केंद्रक का विभाजन क्या कहलाता है? आपका कार्यो कैरियोकाइनेसिस, क्योंकि इस कैरियो शब्द का मतलब ही आपका होता है क्या बेटा? न्यूक्लियस। ठीक है, आपसे सेल डिवीजन नहीं पूछा, आपसे पूछा है कि केंद्रक का विभाजन क्या कहलाता है। तो केंद्रक का विभाजन आपका कैरियोकाइनेसिस कहलाता है। किस बीमारी के परिरक्षण में या फिर किस बीमारी की जांच के लिए हम लोग एलिजा टेस्ट कराते हैं? किस बीमारी की जांच के लिए हम लोग एलिजा टेस्ट कराते हैं? जो बच्चे रेगुलर हैं वो जरूर इसका आंसर देंगे, क्योंकि आपको तो शायद डेली ही मैं ये एक बार कराती हूँ। क्विकली आंसर कीजिए फटाफट। किस बीमारी के परिरक्षण में एलिजा जांच किया जाता है? एलिजा जांच इनमें से किसके लिए कराया जाता है बेटा? देखो एक बीमारी होती है आपकी क्या? एड्स, जिसकी फुल फॉर्म क्या होती है आपकी? बहुत ज्यादा एग्जाम में पूछी जाती है, acquired immuno deficiency deficiency syndrome. ठीक है, डेफिशिएंसी सिंड्रोम। और एक आपका होता है ये आपकी किसकी वजह से होती है? एचआईवी की वजह से। एचआईवी की फुल फॉर्म क्या है? Human immuno human immuno deficiency virus, deficiency virus. ठीक है, human immuno deficiency virus. Clear. अब इसकी बीमारी का पता लगाने के लिए हम लोग एक टेस्ट कराते हैं जिसका नाम है एलिजा टेस्ट। इसकी फुल फॉर्म क्या होती है आपकी? Enzyme linked enzyme linked immuno sorbent assay. ठीक है, यानी कि एलिजा टेस्ट किसकी जांच के लिए कराया जाता है? आपकी एड्स की। किसकी बच्चा? एड्स की जांच के लिए। अगला क्वेश्चन देखते हैं भैया, नंबर पर मत जाना, ये नंबर आपका बीच में आगे पीछे चल रहा है। ठीक है, रेस्प्रिन का प्रयोग मुख्यतः किसके लिए किया जाता है? रेस्प्रिन एक दवाई है और इसका उपयोग हम लोग किसके लिए करते हैं? रेस्प्रिन आपकी एक दवाई है और इस दवाई का इस्तेमाल हम लोग किसके लिए करते हैं? क्विकली आंसर कीजिए। तो अगर किसी का ब्लड प्रेशर हाई है तो उसको कम करने के लिए हम लोग किसका बेटा? रेस्प्रिन का इस्तेमाल करते हैं। उसको कम करने के लिए हम लोग रेस्प्रिन का इस्तेमाल करते हैं। यूरिया में सबसे ज्यादा किस तत्व की बहुलता होती है? यूरिया में सबसे ज्यादा इनमें से किस तत्व की बहुलता होती है? क्विकली आंसर कीजिए।
यूरिया में सबसे ज्यादा इनमें से किस तत्व की बहुलता होती है? तो यूरिया के अंदर इनमें से सबसे ज्यादा क्या पाया जाता है आपका? नाइट्रोजन। क्या पाया जाता है आपका? नाइट्रोजन पाया जाता है। आंवले में कसेलापन किसके कारण होता है? आंवला हल्का सा खट्टा और तीखा सा होता है, तो वो कसेलापन जो होता है आंवले में किसकी वजह से होता है? वो कसेलापन जो होता है आंवले में किसकी वजह से होता है? तो बेटा ये कसेलापन आपकी किसकी वजह से होता है? आपका टैनिन की वजह से होता है। किसकी वजह से होता है आपका? टैनिन की वजह से होता है। अगला क्वेश्चन है, सलजम किस रूपांतरित जड़ का उदाहरण है या सलजम किस टाइप की जड़ होती है? सलजम किस टाइप की जड़ होती है? क्विकली आंसर कीजिए, क्विकली बताइए। सलजम किस रूपांतरित जड़ का या फिर सलजम आपकी किस टाइप की जड़ है बेटा? आपकी कुंभी रूपी। किस टाइप की जड़ है आपकी? कुंभी रूपी। ओके जी। करेला किस रूपांतरित जड़ का उदाहरण है? बहुत सारे बच्चों को तो यही नहीं पता होगा कि करेला जड़ है। करेला किस रूपांतरित जड़ का उदाहरण है बताइए? करेला किस रूपांतरित जड़ का उदाहरण है? जल्दी जल्दी आंसर करो भाई, फटाफट आंसर करो। करेला किस रूपांतरित जड़ का आपका उदाहरण है? तो बेटा कैसा है ये आपका? अधिपादपी जड़ है। ये आपका कैसा है? अधिपादपी जड़ है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, आलू के कंदों का हरापन किसके कारण होता है? आलू के कंदों का आपने देखा होगा, आलू का, आलू जो होता है अगर आप उसको खुला छोड़ देते हो तो कुछ समय के बाद में उसमें क्या होता है, इस तरह के आपके ग्रीन ग्रीन कलर के एपिकल बर्ड्स निकलने शुरू हो जाते हैं। तो ये कंद में जो हरापन होता है ये किसकी वजह से होता है आपका? किसकी वजह से होता है बेटा आपका? सोलेनिन की वजह से। किसकी वजह से होता है आपका? सोलेनिन की वजह से होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है, किसी मनुष्य के लिए स्वच्छ हवा का कितना घन फीट वायु प्रत्येक 10 सेकंड में आवश्यक होती है? किसी मनुष्य के लिए स्वच्छ हवा का कितना घन फीट वायु प्रत्येक 10 सेकंड में आवश्यक होती है? तो कितनी जरूरत होती है आपकी? 1000। कितनी होती है आपकी? 1000। अगला क्वेश्चन देखते हैं जरा क्या है हमारा अगला। फिर भाई आपका एक बहुत ही प्यारा सा मोटिवेशनल थॉट है कि अंदाजा किसी की ताकत का लगाया जा सकता है लेकिन किसी के हौसलों का नहीं। अंदाजा हम किसी की ताकत का लगा सकते हैं लेकिन किसी के हौसलों का नहीं लगा सकते। अगला क्वेश्चन देखते हैं, असत्य फल यानी कि फॉल्स फ्रूट उत्पन्न होते हैं। फॉल्स फ्रूट आपके क्या होते हैं? तो देखो बेटा, फ्रूट आपके दो टाइप के होते हैं, एक होता है फॉल्स, एक होता है ट्रू। जब आपके पोलन ग्रेन्स, जब आपके पोलन ग्रेन यानी परागकण फीमेल के किसी भी पार्ट से रिएक्शन कर लेते हैं, ओवरी को छोड़कर एस्टिग्मा से, ओव्यूल से, किसी से भी रिएक्शन कर लेंगे, तब जो आपका फल तैयार होगा इसको हम लोग बोलते हैं असत्य फल। तो यानी अगर पुष्प क्रम से, इनफ्लोरोसेंस से अगर रिएक्शन कर लेते हैं और कोई फल तैयार करते हैं तो ऐसे फल को हम लोग असत्य फल बोलते हैं। और सत्य फल आपका कब बनता है बताइए? सत्य फल आपका कब बनता है? जब पोलन ग्रेन आपके सिर्फ और सिर्फ फीमेल के पार्ट के ओवरी से रिएक्शन करेंगे यानी अंडाशय से मिलेंगे, तब आपका सत्य फल बनता है। तब आपका कैसा फल बनता है? सत्य फल बनता है। अगला क्वेश्चन क्या है, कार्निया मानव शरीर के किस अंग का भाग होती है?
कॉर्निया मानव शरीर के किस अंग का भाग है? फटाफट बताइए, कॉर्निया मानव शरीर के किस अंग का भाग है बेटा? आपके नेत्र का भाग है। किसका भाग है? आपके नेत्र का भाग है, ठीक है। अब बेटा मैंने आपसे बोला था कि लास्ट के पांच मिनट में मैं आपको बताऊंगी कि आप लोगों को क्या करना है। गूगल पर आप लोगों को करना है अड्डा 24/7 को सर्च। ये हमारी वेबसाइट खुलेगी, अगर आप लोग वेबसाइट से ही ज्यादा कंफर्टेबल है तो आप लोग वेबसाइट से ही बैच को परचेज कर सकते हैं। और कोर्स में जाएंगे, एसएससी सेलेक्ट करेंगे और यहाँ बेटा ये रहा आपका BARC, ये रहा आपका BARC जिसका आपका बेटा 14 जुलाई से आपकी इसमें क्लासेस शुरू होने जा रही हैं, ठीक है, जिसमें कंप्लीट साइंस आपको जो लगभग 115 नंबर की आने वाली है, जिसको बेटा कंप्लीट आपका मैं ही कंप्लीट कराने वाली हूं, ठीक है। ओके बच्चा, तो आप लोगों को जाना है बाय नाउ पे, व्यू ऑफर्स या बाय नाउ कुछ भी क्लिक कीजिए। एक कूपन कोड वो खुद अप्लाई करता है, उसके बाद एक्स्ट्रा डिस्काउंट के लिए आप लोग बाय नाउ पर क्लिक करेंगे। एप्लीकेशन में यहाँ छोटा सा लिखा होता है सी ऑफर या ऑफर देखें, यहाँ पर आप लोग कूपन कोड लगाओगे वाई चार सौ छियालीस, कूपन कोड जरूर याद कर लेना वाई चार सौ छियालीस, नहीं तो क्लास खत्म होने के बाद में एक बार देख लेना मैम ने क्या बताया था। बारह सौ रुपए में ये बैच आपको मिल जाएगा, ठीक है बच्चा। बेटा बहुत सारे बच्चों ने ऑलरेडी एडमिशन ले लिया है, पांच सौ सीट है बस हमारे पास में, और अब बस कुछ ही सीट शायद खाली बची हैं, दो तीन दिन में वो भरी जाएंगी। और दूसरा बैच इसका मुझे नहीं लगता कोई आएगा, क्योंकि उससे पहले आपका एग्जाम आ जाएगा। और क्या बात है बेटा आप लोगों के लिए, इसमें आपको बता देती हूँ, इकतीस जुलाई इसकी आपकी लास्ट डेट है फॉर्म को भरने की, लेकिन भर दो और फिर उसके बाद चौदह तारीख से बैच में क्लासेस लेके तैयारी शुरू कर देना। बात समझ में आई? फटाफट से जितने बच्चों ने अभी तक फॉर्म नहीं भरा है फॉर्म भरिए BARC का आप सबसे पहले, फिर उसके बाद बेटा आप लोग बैच में एनरोल कराइए। दूसरा डाउट कि मैम पेपर में क्या आएगा, मैंने आपको हमेशा गाइड किया है, जब भी कभी आपको लगे कि पेपर में क्या आने वाला है, सबसे पहले बेटा क्या करो, तुम उसकी टेस्ट सीरीज परचेज करो। हर कोई आपको बेटा यही सजेशन देगा। ये एक रिकॉर्डेड बैच है, मैं पहले ही बता देती हूँ, इस बैच में मैं लाइव नहीं पढ़ाऊंगी, मैं इस वाले बैच में आपको लाइव पढ़ाऊंगी। क्लियर बच्चा? ओके, तो यहाँ पर क्या है, ये हमारी टेस्ट सीरीज है, इस पर आप लोग क्लिक करोगे और टेस्ट सीरीज और किताब के लिए आपका कोड रहता है वाई चार सौ छियालीस एस। एक बार सारे बच्चे कमेंट सेक्शन में खुद कोड को लिखेंगे, जिससे ताकि नए बच्चों को पता लग जाए। वाई चार सौ छियालीस एस और आप लोग दो सौ अड़तालीस रुपए में ये टेस्ट सीरीज आपकी हो जाएगी। ठीक है बच्चा? ओके, दो सौ अड़तालीस रुपए में ये टेस्ट सीरीज आपकी हो जाएगी और इसकी किताबें आपको मार्केट में कहीं नहीं मिलेंगी, क्योंकि भाई बहुत छोटी वैकेंसी है, कौन इतना खर्चा उठाएगा। लेकिन हमारे पास में इसकी आपकी ये पूरी बुक किट है जो आपके घर पर डिलीवर करा दी जाएगी। आप लोग क्या करोगे, वाई चार सौ छियालीस एस कोड लगाओगे, वाई चार सौ छियालीस एस कोड आप लोग अप्लाई करोगे तो कितने रुपए में बेटा आपकी, मात्र आठ सौ रुपए में ये तीन किताबें तुम्हारे घर पर हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में है, आपके घर पर डिलीवर कर दी जाएंगी। याद रखना, अगर किसी को कोड में कंफ्यूजन होता है तो क्लास खत्म होने के बाद में आप लोग थोड़ा सा क्लास को एक दो मिनट की आगे करके देख सकते हो। मेरी हर एक क्लास के अंदर आपको बेटा हर एक स्लाइड पर आपको इस तरह से कोड नजर लिखा हुआ नजर आता है, ठीक है। जैसे यहाँ पर भी आपको दिख जाएगा, यहाँ पर देखो बैच के लिए लिखा हुआ है वाई चार सौ छियालीस और बेटा किसके लिए, किताब और टेस्ट सीरीज के लिए वाई चार सौ छियालीस एस लिखा हुआ है। क्लियर। अब यहाँ पर चाहे तुम लोग किसी की भी तैयारी करो, चाहे टीजीटी की करो, पीजीटी की करो, नीट की करो, आईआईटी की करो, प्लेटफॉर्म हर एक फील्ड की तैयारी करता है। चाहे तुम लोग सीयूईटी की करो, किसी भी एग्जाम की तैयारी करो, तुम्हारे कुछ भाई बंधु हैं बैंक की तैयारी करते हैं, रेलवे की करते हैं, आप लोग उनको भी सजेस्ट कर सकते हो। ठीक है बच्चा, ओके। तो मैं उम्मीद करती हूँ कि क्लास आपको जरूर अच्छी लगी होगी। अब यहाँ पर तीनों चीजें मैंने आपको बता दी, जिसने भी सुप्रीम कोर्ट का फॉर्म ना भरा हो आज अंतिम मौका है, सुप्रीम कोर्ट का फॉर्म भर दीजिए। सुप्रीम कोर्ट के एग्जाम में मैम क्या आएगा, तो इसका भी बेस्ट तरीका है कि पहले एक टेस्ट सीरीज खरीदो, एक पेपर को लगा के देखो, तुम्हें पता लग जाएगा सिलेबस क्या है और तुम्हें कितना आता है, एक्चुअली तुम्हें कितना आता है। ये टेस्ट सीरीज लगाने से तुम्हारा फायदा होता है। वाई चार सौ छियालीस एस कोड आप लोग अप्लाई करेंगे, तीन सौ इकतीस रुपए में टेस्ट सीरीज आपको मिल जाएगी। ठीक है जी, क्लियर। देन उसके बाद में बेटा सुप्रीम कोर्ट की भी किताबें आपको कहीं पर भी नहीं मिलेंगी मार्केट में। सो प्लीज आप लोग फटाफट से जल्दी से जल्दी आप लोग ये ई बुक है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में है, ठीक है। आप लोग यहाँ पर क्लिक करोगे और क्या करोगे बेटा, बाय नाउ पर क्लिक करो और कूपन कोड लगाओ वाई चार सौ छियालीस एस, वाई चार सौ छियालीस एस आप लोग कूपन कोड अप्लाई करो तो बारह सौ रुपए में ये छह किताबें आपके घर पर पहुंचा दी जाएंगी। ठीक है बच्चा, ओके। नहीं ऐसा कुछ भी नहीं है कि फिजिक्स केमिस्ट्री के क्वेश्चन ज्यादा आएंगे BARC में, ठीक है। आपके बेटा तीनों इक्वल ही आएंगे। मैं आपको सिलेबस डिस्कस कर चुकी हूँ, अभी दस मेरे ख्याल से शायद बच गए होंगे आपके। अब मैं आपके साथ में कट ऑफ डिस्कस करूंगी इसकी कि किसमें कितनी कट ऑफ जाती है, तो सारे के सारे बच्चे फटाफट से उस सेशन को ज्वाइन करेंगे कि किसमें कितनी कट ऑफ जाती है। क्लियर। कोई डाउट है तो हम लोग वहां पर आपका क्लियर कर देंगे। ओके, डबल वैलिडिटी आपकी ऑन है, बता देती हूँ एक लास्ट में, जितने भी हमारे एसएससी वाले बच्चे हैं सबसे ज्यादा ज्यादा फायदा होता है एसएससी वाले बच्चों को। देखो जो भी महापैक है ना उन सब पर आपके डबल वैलिडिटी ऑन है। जीडी का भी हमारे पास एक्स्ट्रा आपका अलग से महापैक है, ये जीडी का महापैक भी बेटा दो साल के लिए वैलिड है। क्लियर। सीजीएल टीयर टू का भी हमारे पास में महापैक है, महापैक हमारे पास में बेटा आपके सारे हैं। और डबल वैलिडिटी का मतलब है कि जो आपके लिए छह महीने के लिए वैलिड था वो एक साल के लिए है, जो एक साल के लिए था वो अब आपका दो साल के लिए है। लेकिन GD, MTS, CHSL, CGL, tier two, tier three, इन सब की तैयारी कराता है ये इकलौता एसएससी का महापैक जो आपके एसएससी के कम से भी कम दस से बारह एग्जाम की तैयारी कराता है, वो भी अगले दो साल तक। तो वाई चार सौ छियालीस कोड लगाना बेटा, वाई चार सौ छियालीस आप लोग कोड अप्लाई करोगे और कितना दो उनतीस सौ रुपए में ये आपका हो जाएगा। देखो डबल वैलिडिटी आपकी आती नहीं है, लेकिन ईद की वजह से आज आपकी आ चुकी है। क्लियर। आज रात बारह बजे ये आपकी एक्सपायर हो जाएगी। तो भाई प्लीज सब लोग इस अपॉर्चुनिटी को ग्रैब कीजिए। कोई डाउट हो आप लोग कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ लेना। अभी फटाफट से हम लोग कट ऑफ वाले वीडियो पर मूव करते हैं, सेशन पर देखते हैं किसमें आपकी कितनी कट ऑफ जाती है। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद। फटाफट आइए भाई।